सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय आप सबके प्यारे channel Mahalaxmi की ओर से सुबह सुबह आठ बजे सादर जैन आज कुछ खास बात अब श्रावकों के लिए कर रहे हैं, चिंतन की बात कर रहे हैं। तीन दिन पहले मंगलान जी महाराज जी ने सहारनपुर में कही थी, आपको दोहरा देते हैं, वही बात बताए थे कि हम आज शीतलाचार, अनाचार, अतिचार आदि बहुत बात करते हैं हम, लेकिन हम देखते नहीं हैं उसके पीछे, उसकी बेस में, उसकी नींव में दोषी कौन है। हाँ, साधु पे उंगली उठा देते हैं, उठाना बहुत जल्दी लगता है क्योंकि हमें अपने मूल गुण नहीं, साधु के मूल गुण जरूर याद रहते हैं। वो क्या करते हैं, क्या करते हैं, हम जरूर देखते हैं, अपने में नहीं झांकते हैं। उन्होंने साफ कहा सहारनपुर में दीक्षा के समय मुनि श्री मंगलानी जी ने, अरे एसी देते हो, कूलर देते हो, मोबाइल देते हो, पंखा देते हो, हीटर देते हो, यह सब देने वाले जो भी श्रावक हैं वह सब तैयारी कर रहे हैं नरक में जाने की या निगोद में जाने की। उनका कहने का बहुत बड़ा संदेश था और आज आपको कुछ उसी तरह के चित्र दिखा रहे हैं जो सचमुच सोच के बाहर हो जाती है अपनी दृष्टि कि हम क्या कर रहे हैं, पंच परमेष्टि को हम क्या समझ रखा। एक आचार्य परमेष्टि, पंच परमेष्टि, पूजनीय परमेष्टि, वंदनीय परमेष्टि जो सबको एक रास्ता दिखाती है, एक संघ को चलाती है और हमें भी कहीं ना कहीं और ऊंचे मार्ग पर ले जाती है। और उसके साथ एक श्रावक क्या दिखाता है? यह भक्ति नहीं है, यह श्रद्धा नहीं है, यह समर्पण नहीं है, यह वात्सल्य नहीं है, यह कुछ नहीं है, यह केवल एक महज मजाक बन जाता है जब पंच परमेष्टि ऐसा दृश्य देखा जाता है। बात यह नहीं है कि कौन से संत हैं, बात यह है कि कौन सी क्रिया चल रही है और उन आचार्य श्री के सामने यह हम क्या कर रहे हैं। वार फेर कर रहे हैं, नजर उतार रहे हैं, क्या करना चाहते हैं, ये न्योछावर किस लिए, क्या भक्ति दिखा रही हैं, क्या श्रद्धा दिखा रही हैं, अरे क्या तुम नोट बरसा रहे हो। यह कुछ नहीं लगता, यह बहुत शर्मसार करता है अपने jaindharm, संस्कृति, विरासत। अरे क्या सीखा है हमने, क्या हमने यही सीखा है, क्या दिखाना चाहते हैं हम? अरे इस तरीके से जो दृश्य दिखा रहे हैं ना आप, यह पंच परमेष्टि के लिए कोई पुण्य की बात नहीं कर रहे हैं आप, ये हम हास परिश्रम कर रहे हैं, ये अपनी आंखों को हम बिल्कुल एक नीच कृत्य कर रहे हैं जो हमें दिखाकर क्या करना है, हमें यह समझ नहीं आता। इस तरह के लोग कुछ करते हैं, कुछ ताली पीटते हैं, कुछ अनुमोदन, ऐसे दृश्यों की कितने सारे देख रहे हैं, कम से कम कोई तो खड़ा होकर कहता है भाई ये क्या कर रहा है, हमारे पूजनीय वंदनीय संत किसकी नजर उतारने की कोशिश कर रहा है, तू किस संसारी बन रहा है, अरे क्या चीज है तेरे सामने, अरे जिसके चरणों में पढ़कर कहते हैं कर्म कट जाते हैं जन्मों जन्मों के, और उनके प्रति तू यह दृश्य दिखा रहा है। बड़ी शर्म आती है जब इस तरह के दृश्य कोई देखता है। समाज को, श्रावकों को इस बारे में कम से कम जागृत रहना चाहिए। अपनी सीमाओं को हम कहाँ ले जाते हैं, हम उल्लंघन हम करते हैं और अंगुली हम फिर संतों पर उठाने लगते हैं। आज channel Mahalaxmi सब श्रावक कहते हैं अपनी श्रावकत्व को, अपनी चर्या को, अपने कर्तव्य को, अपने जो हमारे आवश्यक षटकार्य हैं उनको मत भूलिए। अपनी जो सीमाएं हैं उनका उल्लंघन मत कीजिए। अरे अपनी पंच परमेष्टि पूजनीय है, वंदनीय है, उसे हास्य के रूप में इस तरह शर्मसार मत कीजिए। शर्म आती है जब इस तरह के वीडियो सारे सोशल मीडिया में नहीं दिखाना चाहते थे, पर जब इस तरह की बात बढ़ जाती है, 24 घंटे से ज़्यादा हमारे पास आए हुए कई लोग आ गए, तो आज हम देखना चाहते हैं वास्तव में भूल हमारी है, साधु की नहीं कही जाए, क्योंकि साधु वहाँ पर बैठा हुआ मौन बैठा है। हाँ, उनको भी एक मर्यादा करके शांत कर देना चाहिए था, यह बात अलग है, पर शुरुआत में मूल दोष हम श्रावकों का है, जो हम कहना चाहते हैं अंधभक्ति का है। एक तस्वीर दिखा रहे हैं आपको, दिगंबर संतों में सबसे वयोवृद्ध संत के दर्शन करा रहे हैं। यह हैं आचार्य KUSHAGRA NANDI के शिष्य मुनि श्री AJAY DEV जी मुनिराज। 3 दिन पहले इनके 100 वर्ष की आयु पूरी हुई है और इस समय कहा जाए वर्तमान के दिगंबर संतों में सबसे वयोवृद्ध दिगंबर संत हैं ये। फिर लाएंगे कोई नई जानकारी के पास। आज शाम को करेंगे चिंतन की बात गिरनार के बारे में, कैसा भविष्य है हमारा, सुनिएगा जरूर। सादर जय जिनेन्द्र।